सेम आलू की सबसी अजिजा सेम आधा किलो आलू चार से पाच अदत टमाटर तीन अदत सूकी वी में थी आधा कप कुटिवी मिर्च 1 टी स्पून नमक 1-2 टी स्पून चॉप लेसन अद्रग 1 अधिबल श्पून हल्डी 1-4 टी स्पून तेल 2-4 खाने के चापच तरकीब सेम को अच्छी तरह दो कर बारी काट ले आलू को अच्छी तरह दो कर चिलका उतार कर बारी काट ले और एक तरफ रख दे टामाट्रों को भी बारी काट ले एक कड़ाई में दो से चार खाने के चमच तेल डाल कर अच्छी तरह गरम कर ले जब तेल अच्छी तरह गरम हो जाए तो इसमें चॉप किये वे लेसन अधरक डाल कर दो से तीन मिनिट फ्राइ कर ले जब लेसन अधरक डाल कर दो से तीन मिनिट फ्राइ कर ले यहां तक कि टमाडर गल जाए जब टमाडर अच्छी तरह गल जाए तो इसमें आलू डाल कर दो से तीन मिनिट तेज आज पर फ्राई करें फिर इसमें हल्ती पोडर, सुर्फ मिर्ट पोडर और नमक शामिल करें और अच्छी तरह मसालों को आलू में मिक्स कर लें जब मसाला अच्छी तरह मिक्स हो जाए तो कवर करकर दो से तीन मिनिट पका लें जब आलू अच्छी तरह गल जाए तो इसमें बारी कटीवी सेम डाल कर अच्छी तरह मिक्स करें तेज आज़ पर 2-3 मिनित भूले और फिर कवर करकर 5-10 मिनित ढकन ढखकर पका ले जब सेम अची तरह गल जाये तो इसमे ख़ुषक मैथी के पत्ते डाले कर तेज आज़ पर 2-3 मिनित पका ले तीन मेरे बात जब सेम अची तरह पक जाए तो इसको एक सर्विंग जिश में निकाले और चापाती के साथ सर्व करें